हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं लाया हूँ टीवी में वाईफाई कैसे कनेक्ट करेंगे, टीवी कैसे यूज करेंगे, स्मार्ट टीवी सारा सेटअप दिया हुआ है, कैसे कैसे आपको करना है, यहाँ पे सब सेटिंग मिल जाएगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सेटिंग में जाना है, वहाँ पे नेटवर्क सेटिंग में जाना है, फिर वायरलेस कनेक्शन में जाना है। अगर आपको नेट कनेक्ट करना है तो उसके लिए जाना पड़ेगा, डाटा सेवर है तो वहाँ पे आप कर सकते हो। तो अभी आप वायरलेस में जाके, अभी ऑफ रहेगा तो ऑन करना पड़ेगा। मेरा पहले से कनेक्ट है तो मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। मैं ऑन करके यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, आप देखो यहाँ पे कनेक्टेड आ गया ऑप्शन। यहाँ पे आप पासवर्ड डालोगे, अपने हॉटस्पॉट ऑन करोगे मोबाइल का, फिर आप यहाँ पे यहाँ पे मैं कनेक्ट कर रहा हूँ। अभी डिस्कनेक्ट करके फिर से नेट कनेक्ट करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ मैं देखो ओपन कर रहा हूँ अभी अपना, मेरा ये नाम आ रहा है। यहाँ पे मैं पासवर्ड डालूँगा, यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाला, मैं यहाँ पे पासवर्ड सब मेंशन कर रहा हूँ। अभी पासवर्ड मेंशन करने के बाद मैं यहाँ डायरेक्टली इसको कनेक्ट करने के लिए ऑप्शन डाल दिया। अभी यहाँ पे नेट कनेक्ट हो रहा है, जैसे कनेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पे अपलोड नीचे लिखेगा, अभी वाईफाई कनेक्टेड लिखेगा, यहाँ पे सामने आपको शो करेगा, आप देख सकते हो। देखो यहाँ पे अगर नेटवर्क इज़ कनेक्टेड, मैं मेरा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है अभी। तो मेरे स्मार्ट टीवी का वाईफाई आप कनेक्ट कर सकते हो वैसे, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, अभी आप वाईफाई कनेक्ट कर लिए, आप किसी का मोबाइल का मोबाइल कनेक्ट करना है वो भी कर सकते हो। अभी यहाँ पे आपको लगता है इमेज सेटिंग करना है तो आप इमेज सेट कर सकते हो। यहाँ पे अलग अलग मोड दिया हुआ है, स्टैंडर्ड, विविड, इको, ये सारे मोड आप यूज़ कर सकते हो, जिससे आपका पिक्चर क्वालिटी अच्छा बेटर दिखेगा। गेम के लिए, स्पोर्ट के लिए, मूवी के लिए है, तो सारा मोड यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे बैक लाइट आपको करना है, ब्राइटनेस बढ़ाना है, सारा सेटिंग आपको यहाँ पे इमेज सेटिंग में ही मिलेगा। स्मार्ट टीवी अगर आप यूज़ करते हो तो आप चाहे वो 43 इंच का हो, चाहे वो 32 इंच का हो, चाहे वो 55 इंच का हो, चाहे 65, चाहे 75, सबका सेटिंग सेम है, किसी का सेटिंग अलग नहीं है। यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे रेशियो अगर आपको सेट करना है, कितने रेशियो रखना है वो आप सेट कर सकते हो। एडवांस ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पे नॉइस रिएक्शन का भी है, जो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। लोकल कंटेंट का दिया हुआ है, डायनामिक कंटेंट्स का दिया हुआ है, यहाँ पे सब आप सेट कर सकते हो। आइस प्रोटेक्शन भी आप यहाँ पे लगा सकते हो, ऑन ऑफ यहाँ पे सेट कर सकते हो, ठीक है। आपका वो रीसेट करना है कि आपका प्रोफाइल आपने सही सेट नहीं किया और कुछ अगर गड़बड़ हुआ है तो आप रीसेट कर सकते हो, फिर से सेट कर सकते हो। साथ में आप साउंड अगर सेटिंग करना चाहते हो साउंड में कर सकते हो। ये यहाँ पे डिफ़ॉल्ट है, लाइन आउट भी है, जिससे अगर आपको कभी लगता है कि आप स्पीकर कनेक्ट करना चाहते हो अपने टीवी में तो उसके लिए अलग अलग ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, आप कर सकते हो। देखो अब यहाँ पे मोड भी है, साउंड में भी क्वालिटी का मोड है, यहाँ पे देखो स्टैंडर्ड है, आप ये सब यूज कर सकते हो। यहाँ पे बैलेंस का है, ऑटो वैल्यूम का है, सराउंडिंग है, सब यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। ए टू जेड आप सेट कर पाओगे यहाँ से। ये देखो आप यहाँ पे सब आपको मोड दिख रहा है यहाँ पे।
यहाँ पे एडवांस ऑप्शन में जाओगे तो यहाँ पे दिखाएगा, यहाँ पे कैसा होता है, यहाँ पे दो है। पहला ये क्या है कि अगर आप पीछे से ऑप्टिकल लगाते हो तो आवाज़ बाहर जाने के लिए यहाँ पे सेट करना पड़ता है, तो इसके लिए आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। फिर जनरल सेटिंग में जाओगे, यहाँ पे टाइमिंग है, टाइम लगा सकते हो। लॉक सिस्टम है, घर में बच्चे हैं, LED से मजाक कर रहे हैं, काफ़ी टाइम टीवी देख रहे हैं, तो उनको अगर लगता है कि टाइम सेट करके आप छोड़ दो या पासवर्ड लगा के छोड़ दो तो आप दोनों कर सकते हो, पासवर्ड लगा सकते हो। लैंग्वेज भी है, बहुत सारा लैंग्वेज मिल जाएगा, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, उर्दू, आपको सारे भाषा मिल जाएंगे, चीनी, ये सारे भाषा आपको मिल जाएंगे, सारे भाषा में आप इसको सेट कर सकते हो। यहाँ आप देख रहे हो सब भाषा में आपको सामने आ रहा है। यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ से भी आप ऑप्टिकल जो मैंने बताया है वहाँ पे कनेक्ट करने के लिए लिंक मोड दिया हुआ है, इसको ऑन ऑफ करके आप कनेक्ट कर सकते हो। यह एडवांस मोड है, ये भी इसमें आप देख सकते हो, सब यहाँ पे कनेक्ट दिया, दिया है। लोकेशन ऑन ऑफ दिया है, होम का है, कहाँ का लोकेशन है, ऑन ऑफ कर सकते हो आप। सॉफ्टवेयर कौन सा अपडेट आया नहीं है आप वो भी चेक कर सकते हो। एच डी एम आई कितना है वो भी यहाँ से देख सकते हो आप, स्कोर रिनेम से वन टू दो एच डी एम आई आ रहे हैं, स्मार्ट टीवी में दो और तीन आते हैं, तो यहाँ आपको मिल जाएंगे। जिससे आप क्या है एच डी एम आई जैसे कैमरे के लिए यूज़ कर रहे हो तो वहाँ पे ये सब यूज़ होता है। आपको रीसेट करना है कभी भी टीवी, तो यहाँ पे रीसेट डिफ़ॉल्ट यही है, जनरल सेटिंग में जाके रीसेट करना पड़े। कभी भी कोई LED आपको रीसेट करना है तो जनरल सेटिंग में ही जाके रीसेट होगा, बाकी कोई और जगह से रीसेट नहीं होगा, यही रीसेट का जगह है इसका। साथ साथ अबाउट टीवी है, आप यहाँ पे टाइम देख सकते हैं क्या है, कौन सा मॉडल है, कौन सा कहाँ से है, सब वहाँ पे यहाँ पे सब मेंशन हुआ है कंपनी का, सब आप देख सकते हो साथ में। साथ साथ अब आप अब इसके आप फ्रंट स्क्रीन पे आगे होम स्क्रीन पे, ये होम स्क्रीन है, यहाँ पे सारे आपको मिल जाएंगे। यूट्यूब है, प्राइम वीडियो है, जितने एप्लीकेशन इंक्लूड है अपने को मिल रहे हैं सब यहाँ पे मिल जाएंगे। कैसे कैसे यूज़ करना है सब आप बहुत आसान है। नेट कनेक्ट के बाद कनेक्ट करने के बाद सब हो जाएगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कास्ट है। अभी कास्ट स्क्रीन क्या होता है कि मोबाइल हम सोचते हैं कोई अपना मोबाइल का फ़ोटो वीडियो है हम टीवी में देखना चाहते हैं, उसके लिए आपको कास्ट स्क्रीन में जाना पड़ेगा। कार स्क्रीन जाने के बाद आपका आईफोन है या एंड्रॉयड है तो उसमें आपको टच करके ये स्टार्ट कनेक्टिंग करना पड़ेगा। स्टार्ट कनेक्ट करोगे तो ये नाम आ जाएगा, जैसे यहाँ पे डिवाइस नेम आ रहा है, ऐसा सेम आप में आएगा। फिर आपको अपने मोबाइल का स्क्रीन शेयर ऑन करना पड़ेगा, फिर सर्च मोड में यही नाम आएगा जो यहाँ पे नाम शो हो रहा है, जो आपके टीवी में नाम शो होगा वही नाम यहाँ पे शो होगा। ये सब आपको मिल जाएगा यहाँ पे, आप देख रहे हो यहाँ पे रेडी हो रहा है। अगर मैं मेरे पास यही भी मोबाइल से मैं कर रहा हूँ रिकॉर्डिंग तो मैं इसको कनेक्ट कर दूंगा तो रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगा, बट आप कर सकते हो यहाँ से। सेम है, अगर आईफोन है तो आईफोन करो, एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड कर सकते हो, दोनों। जब इसको आप ऑन करोगे तो आपका टीवी विदाउट नेट इंटरनेट इंटरनेट का हो जाएगा। अभी मैंने इसको देखो स्टार्ट किया था, विदाउट इंटरनेट हो गया था, मैंने बाहर आया ये इंटरनेट कनेक्ट हो गया क्योंकि मैंने वाईफाई कनेक्ट किया था इसको।
साथ में मीडिया, मीडिया क्या होता है, देखो क्या होता है, यूएसबी कितनी बारी होता है, हम टीवी में usb mode नहीं ढूंढ पाते। तो usb mode का एक नॉर्मल आसान तरीका है, किसी भी LED में अगर मीडिया लिखा हुआ है तो वही usb mode है, ना कहीं ढूंढना है ना कि कुछ करना है। आपको तीन जगह मिलता है, स्कोर में मिल जाता है और मीडिया है तो सामने फ्रंट पे मिल जाता है, आपको फ्रंट से ही मिल जाएगा, आपको कहीं भी जाने की ढूंढने की जरूरत नहीं है, सब सामने फ्रंट में मिलता है। मीडिया आएगा या usb mode, दो ही मोड आपको सामने फ्रंट में रहता है। अगर आप पीछे पेन ड्राइव यूज़ करते हो तो वो सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। यहाँ पे स्कोर देखो मिल जाएगा, अगर आप थ्री पिन यूज़ करते हो कि एच डी एम आई भी यूज़ कर रहे हो, कौन सा केबल यूज़ कर रहे हो, डिश लगा रहे हो, वाईफाई से लगा रहे हो, ये सारे ऑप्टिकल यहाँ से कनेक्टेड होंगे। ये आपको स्कोर में मिलेगा, सारा मोड स्कोर में आ जाएगा, ए टू जेड स्कोर में मोड आएगा। यहाँ देखो डी टी वी है, ए टी वी है, ए वी है, एच डी एम आई वन है, एच डी एम आई टू है, ये सब आपको स्क्रीन यहीं से मिलेगा। यहाँ पे ब्राउज़र है, अभी ब्राउज़र आ रहा है, ब्राउज़र में सर्चिंग कर सकते हो, जैसे गूगल में आपको सर्च करना है तो आप सर्च कर सकते हो, हॉट स्टार है, जी फाइव है, या सब आपको सन सन नेक्स्ट है, एम एक्स प्लेयर है, एन टी वी है, फेसबुक है, सब अपने को मिल जाएगा यहाँ पे यूज़ करने के लिए। सारा एप्लीकेशन ब्राउज़र से आप कुछ भी यूज कर सकते हो। अभी कैसा ये स्मार्ट टीवी, पहले की जैसा स्मार्ट टीवी नहीं आ रहा था, अभी सब स्मार्ट टीवी आ रहे हैं, तो सब आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको लगता है यहाँ पे आप देखो ये सेटिंग है, जो मैंने सेटिंग वहाँ से गया था यही सेटिंग यहाँ पे भी दिया हुआ है। यहाँ से भी वो सेटिंग में आप जा सकते हो कनेक्ट करने के लिए। ये सब इंटरनेट हुआ, इमेज सेटिंग हुआ, मतलब सेटिंग जो होता है ना वो आपके रिमोट में भी है और आपके रिमोट से बटन से ही होगा, और इसके डिस्प्ले पे भी दिया हुआ है सेटिंग। अभी वाईफाई के देखो आपको नॉर्मल सिर्फ वाईफाई कनेक्ट करना है तो यहाँ पे दिया हुआ ना, यहाँ पे आप ओके करोगे सीधा सामने आ जाएगा वाईफाई का ऑप्शन पूरा। ये वाईफाई का सिर्फ ऑप्शन खुलेगा, यहाँ से आप कनेक्ट करो, डिस्कनेक्ट करो, कोई मोबाइल कनेक्ट करना है अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट ऑन करो, यहाँ से कनेक्ट कर सकते हो पासवर्ड डाल के, ठीक है। ये सारा सेटअप मिल जाएगा अपने को स्मार्ट टीवी में। अभी देखो मैं यूट्यूब चालू करके दिखा रहा हूँ आपको। देखो यूट्यूब है, मैंने चालू किया है, ये सब आपका यूट्यूब है, सब कुछ भी आप चालू कर सकते हो, देख सकते हो। ये यूट्यूब का फुल स्क्रीन मैंने ऑन किया हुआ है, अभी मैंने चालू किया है। थोड़ा नेटवर्क मेरा वीक है बट आप देखो मैं अभी चालू कर रहा हूँ, ये ऑन हो गया। पिक्चर क्वालिटी एकदम बेटर है। जैसा वाईफाई कनेक्ट करोगे जिस प्रकार का नेट रहेगा उसी हिसाब से वीडियो चलेगा। इसमें कहता है टीवी में एच डी आता है, फुल एच डी आता है और एच डी रेडी भी आता है, सेवन ट्वेंटी भी आता है, वन ज़ीरो एट ज़ीरो भी आता है। तो जैसा आपका नेट रहेगा वाईफाई का या मोबाइल का नेट दे रहे हो, जिसका भी आप नेट इसको दे रहे हो, जितना स्पीड उस नेट का रहेगा मोबाइल का या वाईफाई का, उसी हिसाब से पिक्चर क्वालिटी आएगा।
अगर आप इसका रिमोट भी देख सकते हो, कैसे रिमोट का आप यूज़ करोगे। रिमोट तो बहुत सारे हैं, हर कंपनी अलग अलग रिमोट है। मैं आपको अभी पैनासोनिक का रिमोट दिखा दे रहा हूँ। सब कंपनी का रिमोट सेम फंक्शन है, बस आपको समझना है कैसे क्या करना है। ये आप देख लो, ये भी मैं पैनासोनिक रिमोट से मैं कर रहा हूँ। अगर यूट्यूब आपको डायरेक्ट ऑन करना है तो यहाँ पे डायरेक्टली कंपनी ने दिया हुआ है इनबिल्ट, तो आप कर सकते हो। बट इसमें एक होम स्क्रीन बटन दिया है, ये होम बटन देख रहे हो, ये जो फ़ोन स्क्रीन दिख रहा है ये होम बटन से ही आएगा। अगर आप टीवी ऑन करते हो, किसी मोड में चले गए और आपको बाहर आना है, ये होम बटन दबा दोगे ना तो पूरे ये आपने टीवी के फ्रंट स्क्रीन पे आ जाओगे, जिस पे आपको सब मिल जाएंगे। यहाँ पे यहाँ पे स्कोर चेंज करने के लिए मैं बताया था, स्कोर के लिए है, ये बैक आने के लिए बटन दिया हुआ है, साइड में एरो दिया हुआ है, ऑन आपका दिया हुआ है, साइड अपर दिया हुआ है, ये म्यूट के लिए बटन दिया हुआ है, सारा बटन आप देख सकते हो। ये देख लीजिए, वायलिन के लिए अप डाउन दिया हुआ है साइड में, एक होम का बटन है उसके साइड में वायलिन का दिया हुआ है। मेन इसका बटन होम ही है, होम से सारा ही बटन यूज़ कर सकते हो आप। ये आपको मिल जाएगा दस बटन में सारा पूरा सिस्टम है, पूरे टीवी को आप कनेक्ट कर सकते हो, सब कुछ ए टू जेड काम इससे कर सकते हो। बाकी आप कोई भी टीवी लेते हो सबका सिस्टम सेम है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। थैंक यू दोस्तों।